पंजाब की पाँच राज्यसभा सीटों पर 31 मार्च को चुनाव होने जा रहा है। आम आदमी पार्टी ने राज्यसभा चुनाव के लिए हरभजन सिंह, राघव चड्डा, संजीव अरोड़ा, संदीप पाठक और अशोक मित्तल को उम्मीदवार बनाया है। कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी पर सवाल खड़े किए हैं। कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री प्रगट सिंह का कहना है कि आम आदमी पार्टी ने पंजाब के लोगों को धोखा दिया है। बहरहाल आपको बता दें कि पंजाब विधानसभा चुनाव में जीत हासिल करने वाले कांग्रेस के नेता प्रताप सिंह बाजवा ने राज्यसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू को इस्तीफा सौंपा। बाजवा ने सोलहवीं पंजाब विधानसभा के लिए अपने चुनाव का हवाला देते हुए राज्यसभा की सदस्यता से इस्तीफा दिया। प्रताप सिंह बाजवा ने इस्तीफे में कहा कि मुझे बीते छह सालों के दौरान सदन में पंजाब राज्य का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला। पंजाब के लोगों की सेवा करना मेरे लिए सम्मान की बात है। विधानसभा चुनाव में प्रताप सिंह बाजवा कादियां सीट से कांग्रेस की टिकट पर चुनाव जीते हैं। प्रताप सिंह बाजवा पंजाब कांग्रेस की चुनाव घोषणा पत्र कमेटी के चेयरमैन थे। प्रताप सिंह बाजवा का राज्यसभा कार्यकाल इसी महीने खत्म हो रहा था। बीते हफ़्ते चुनाव आयोग ने राज्य की पाँच सीटों पर चुनाव कराने की घोषणा की थी। सभी पाँच सीटों पर इकतीस मार्च को मतदान होगा। माना जा रहा है कि इन पाँच में से चार सीटों पर आम आदमी पार्टी और एक सीट कांग्रेस नेता के खाते में जा सकती है। पिछले साल जब कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सीएम पद से इस्तीफा दिया था, तब प्रताप सिंह बाजवा का नाम मुख्यमंत्री के दावेदारों में शामिल था। प्रताप सिंह बाजवा पंजाब की राजनीति में काफ़ी पुराना चेहरा है। सियासत में उनका नाम सम्मान के साथ लिया जाता है। बता दें कि पंजाब विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी बारानवे सीटों पर जीत दर्ज की है। आम आदमी पार्टी पंजाब की पाँचों राज्यसभा सीटों पर जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। ऐसे में आपका इस खबर पर क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।